विनाश एक आवश्यक विषय। वाणीपीडिया से समय के प्रभाव से ब्रह्मांड में अनेक विनाश हुए हैं और कोई भी उन्हें किसी भी तरह से रोक नहीं सका है। हमारे दैनिक जीवन में भी ऐसी बहुत सी चीजें आती जाती रहती हैं जिनमें हमारा कोई हाथ नहीं होता, लेकिन हमें बिना किसी उपाय के उन्हें भुगतना या सहन करना पड़ता है। वह समय का परिणाम है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स डिवास्टेशन श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण। लोगों से अस्पताल खोलने का आग्रह किया गया है, लेकिन भक्ति सेवा द्वारा आध्यात्मिक साम्राज्य में प्रवेश करने के लिए खुद को शिक्षित नहीं करने का। उन्हें केवल अस्थायी राहत कार्यों में रुचि लेना सिखाया गया है, जो कभी भी जीव को वास्तविक खुशी नहीं दे सकता। वे प्रकृति की विनाशकारी शक्ति से निपटने के लिए विभिन्न प्रकार की सार्वजनिक और अर्ध सरकारी संस्थाएं शुरू करते हैं, लेकिन वे नहीं जानते कि उग्र प्रकृति को कैसे शांत किया जाए। श्री ईशोपनिषद मंत्र चौदह। मनु के समय के अंत में जरूरी नहीं कि विनाश हो, लेकिन चाक्षुष मनवंतर के अंत में भगवान के परम व्यक्तित्व अपनी मायावी ऊर्जा से सत्यव्रत को विनाश के प्रभाव दिखाना चाहते थे। श्रीमद्भागवत आठ दशमलव दो चार सैंतीस। महरलोक, तपोलोक, सत्यलोक और ब्रह्मलोक जैसे उच्च लोक विनाशकारी जल में नहीं घुलते। ये उनके निवासियों द्वारा भगवान को प्रदान की गई अकारण भक्ति सेवा के कारण है, जिसका अस्तित्व द्विपरार्ध काल के अंत तक जारी है। श्रीमद्भागवत तीन दशमलव एक शून्य नौ। वे प्रकृति की विनाशकारी शक्ति से निपटने के लिए विभिन्न प्रकार की सार्वजनिक और अर्ध सरकारी संस्थाएं शुरू करते हैं, लेकिन वे नहीं जानते कि उग्र प्रकृति को कैसे शांत किया जाए। कई लोगों को bhagavad gita के महान विद्वानों के रूप में विज्ञापित किया जाता है, लेकिन वे गीता के संदेश को नजरअंदाज कर देते हैं, जिसके द्वारा भौतिक प्रकृति को शांत किया जा सकता है। श्री ईशोपनिषद मंत्र चौदह। विनाश की शुरुआत में सभी समुद्र उफान पर आ जाते हैं और तूफानी हवाएं बहुत तेजी से चलती हैं। इस प्रकार समुद्र की लहरें भयंकर हो जाती हैं और देखते ही देखते तीनों लोक जल से भर जाते हैं। श्रीमद्भागवत तीन दशमलव एक एक इकतीस। bhagavad gita से जानकारी मिलती है कि ब्रह्मलोक सहित भौतिक जगत के सभी ग्रह अस्थायी रूप से स्थित हैं और एक निश्चित अवधि के बाद वे सभी नष्ट हो जाते हैं। इसलिए विनाश की अवधि में देवता और उनके अनुयायी सभी नष्ट हो जाते हैं, लेकिन जो भगवान के राज्य तक पहुंचता है उसे शाश्वत जीवन में स्थायी हिस्सा मिलता है।
यही वैदिक साहित्य का निर्णय है। श्रीमद्भागवत दो दशमलव तीन ग्यारह। अन्य सभी जीवों के विपरीत पहले जन्म में प्राणी का कोई भौतिक पिता नहीं होता और इस प्रकार उसे स्वजन्मा या स्वयंभू कहा जाता है। प्रलय के समय वे नारायण के साथ शयन करते हैं और जब दूसरी सृष्टि होती है तो उनका जन्म इसी प्रकार होता है। श्रीमद्भागवत तीन दशमलव आठ पंद्रह। सहस्त्राब्दी के अंत में जब भगवान नारायण विनाश के पानी के भीतर लेट गए, ब्रह्मा ने सभी रचनात्मक तत्वों के साथ उनमें प्रवेश करना शुरू कर दिया और मैं भी उनकी सांस के माध्यम से प्रवेश कर गया। श्रीमद्भागवत एक दशमलव छह उनतीस।